सोलन में भारती जंता पार्टी ने माल रोड पर विधान सवा चुनावों को लेकर प्रचार प्रसार के लिए चुनावी कारलाय को दिया है कारलाय का शुभराम सांसद विरेंदर कश्यप दोरा किया गया उन्होंने सबी कारेकरताओं को संबोधित करते हुए एक जुठोकर चुनावी चंग में जीत हासिल करने के लिए प्रिप्पी किया इस मौके पर कारलाय में भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर राजेश कश्यप से सैंक्रों कारेकरताओं का भारी हजुब देखने को मिला वहीं इस मौके पर डॉक्टर राजेश कश्यप ने प्रदेश सरकार को आड़े हाथो लेते हुए का कि कॉंग्रेश सरकार दौरा सोलंक शित्र में विकास के नाम पर कुछ नहीं किया है उनने का कि सिर्फ नाम की पटी का लगाने तक ही वे सिमित रहे हैं जबकि सरकार के पास करमचारियों को वितन देने के लिए पैसा नहीं है तो इन उधगाटनों का पैसा कहां से आएगा सारे सारे प्रदेश में कांग्रेस के जितने भी नेता है चायो यहां के लोकल नेता भी थे उन्होंने जो है एको पटी का इसी लगा रहे हैं हर जगा और पैसा तो बिल्कुल प्रवाइड नहीं किया हुआ है क्योंकि पटी का लगाने से कोई फायदा नहीं होता है लोगों का बेकूप नने वड़ी बात है जब तक पैसा नहीं है इसमत हमारे हिमाचल की जो गौर्मेंट है उस पे 50,000 क्रोड रुपे का कर जाए तो उनसे जनता तो जनता को यह पूछना चाहिए जितने भी हमारे मं बता दें कि अधिकतर लोग जिन में भाजपाई शामील है वे अपने प्रत्याशी का चेहरा देखने के लिए ही यहां आ रहे हैं क्योंकि राजेश कर्ष्यप राजनिती का कोई जाना माना चेहरा नहीं है केवल चुनाबी मौसम में ही वसीधा टिकेट लेकर जंग जितने एक उत्रे है व्यूरिपोर्ट की चैनल